Hello guys, आज हम माड़ा पूरा Finance LTE share के बारे में बात करेंगे, जो share का price of 115.70 पैसे है और इस share में one day में अब तक 2.85% की गिरावट आई है, बास दिन में जो share है उसमें 6.66% की गिरावट आई है, वन मंद में देखे तो, वन मंद में इस share ने 6.34% की रिटन दिये है, इस share में 6 मंद की बात करें, तो 6 मंद में share ने 30.73% की रिटन दिये है, year to date में देखे तो, year to date में share में 31.03% की गिरावट आई है, वहीं अगर हम max में all time की बात करें, तो all time में जो share है, उसने 221.57% तक के रिटन्स दिये है, share के book value, face value और beta को देखे, तो तीनों ही काफी जाद positive है, तो आप इस share को अभी फिलाल के लिए hold कर लीजे, क्योंकि आप देखी सकते हैं, इसके returns कितने minus में चल रहे है, तो अभी इसे hold करना ही सही रहेगा, आगे चलके इसके returns बढ़िया आ जाएंगे, और ये share आपको अच्छे returns देगा भी, तो आप इसे hold कर लीजे, share के delivery and volume की बात करें, जो इसकी volume है, टुडे की वो 74 लाग है, यस्टरी की 44 लाग, 1 week average की 1 करोड और 1 month average की 1 करोड और जो इसके delivery है, टुडे की 33 लाग 44.80% की है, यस्टरी की 17 लाग 38.02% की, 1 week average की 39 लाग 32.37% की और 1 month average की 38 लाग 33.27% की delivery है, share के resistance और support को देखें, जो इसका पहला support एव 113.90 पैसे है, दूसरा support 111.95 पैसे है, तीसरा support 108.90 पैसे है, चेयर के बलकडील की बात करें, तो 18 September 2020 को company के 0.68% share है, उनकी purchasing गुई थी और 9 November 2020 को company के 0.54% share है, उनकी selling होई थी, और 9 November के बात इस share में कोई भी बलकडील देखने को नहीं मिली है, share के share holding को देखें, जो promoter है, उसके पास 35.18% की share holding है, FII के पास 28.36% की, DII के पास 12.18% की और public के पास 24.27% की, इस share की जादतर share holding promoter FII और public के पास है, और सबसे कम DII के पास